Welcome to educators on. Friends, हमारा जैसा कि पिछले बार हम लोगों ने टॉपिक स्टार्ट किया था suspension bridge का, ठीक है। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने सीखा था कि आपका suspension bridge पे क्या-क्या आपके स्टेप्स होते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो आज हम लोग प्रैक्टिकली आपका क्वेश्चन लेके न्यूमेरिकल सॉल्व करके देखेंगे और क्या-क्या स्टेप्स होते हैं उसके रिगार्डिंग हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। तो चलिए सबसे पहले तो क्वेश्चन पढ़ लें, क्वेश्चन क्या दिया है, क्योंकि देखिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज होता है क्वेश्चन पढ़ना, क्योंकि अगर आपको बस क्वेश्चन आपको क्लियर नहीं होगा तो आपको सॉल्यूशन करने में बहुत प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। तो चलिए हम पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो क्वेश्चन में क्या दिया है, a three hinged, three hinged girder. अब three hinged girder बोला है तो आपको तो मैं पहले भी बता चुका हूँ पिछले वीडियो में कि आपका जो ये है ये पहला गर्डर, पहला आपका हिंज है, फर्स्ट हिंज ये है, सेकंड हिंज ये है और थर्ड हिंज आपका सेंटर पे है। That's why it is called three hinged girder, ठीक है, ऑफ अ suspension bridge, ठीक है। ऑफ स्पान 120 मीटर, स्पान मतलब हो गया टोटल लेंथ, टोटल लेंथ आपका बोल रहा है 120 मीटर, टोटल लेंथ मतलब हो गया आपका ये आपका यहां से यहां तक आपका 120 मीटर, ये टोटल, ठीक है। तो ये कंप्लीट हो गया टोटल आपका 120 मीटर। आगे पढ़ते हैं हम लोग, and central dip of 12 metre. Central dip मतलब ये आपका जो हाइट है ये आपका 12 मीटर है, ठीक है, स्मॉल एच। आगे बोलता है is subjected to two concentrated load, दो कंसंट्रेटेड, कंसंट्रेटेड मतलब पॉइंट लोड्स, ठीक है, ऑफ 250 किलो न्यूटन, ठीक है, दो कंसंट्रेटेड load 250 किलो न्यूटन के, मतलब दो ठोक 250 किलो न्यूटन के load है। At a distance of 30 metre and 60 metre from the right support, यानी कि राइट सपोर्ट से 30 मीटर पे और एक 60 मीटर पे दो आपके ऐसे कंसंट्रेटेड load है जिनका वैल्यू कितना है 250 किलो न्यूटन। कितने कंसंट्रेटेड load? 2। तो चलिए एक आपका 30 पे लगाते हैं हम लोग 250, ठीक है, 250 किलो न्यूटन, ये 30 पे, ठीक है, ध्यान समझिएगा, ये 30 पे आपका लगा दिया। अब बोलता है कि दूसरा 60 पे फ्रॉम द राइट सपोर्ट, तो राइट सपोर्ट से 60 मतलब क्या होगा, इसके सेंटर पे ही तो बात हो रही है ना, क्योंकि 120 का आधा कितना होगा 60, तो ये हो गया आपका दूसरा आपका load 60 metre from right side. आगे पढ़ते हैं, find the shear force and bending moment for the girder at a distance of 40 metre from the left support. यानी कि हमको shear force और बेंडिंग मोमेंट निकालने के लिए कहां पे दिया है, तो बोलता है कि आपका 40 metre from the left support, यानी कि आपका ये 40 मीटर यहां से आपको इस पॉइंट पे निकालना है। मान लीजिए कि ये पॉइंट का नाम ले लेते हैं हम लोग डी, ठीक है।
तो आपको यहीं पे आपका शियर फोर्स भी निकालना है एंड बेंडिंग मोमेंट भी निकालना है, ठीक है। आगे बोलता है also find maximum tension in the cable, ठीक है, यानी कि टी मैक्स की वैल्यू भी हमें फाइंड आउट करनी है। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं Stepwise आपका इसका सॉल्यूशन कैसे आपका सॉल्व होगा, ठीक है। तो सबसे पहला काम होता है हमारा, जैसा कि पहला स्टेप होगा, आपको मैंने बताया था, तो मैं Stepwise में इसको सॉल्व करते जा रहा हूँ और Stepwise में लिखते जाऊंगा क्या कैसे होता है। तो सबसे पहले मैं स्टेप लिखता हूं, स्टेप वन, मैं Stepwise सॉल्व कर रहा हूं, ठीक है। स्टेप वन, ठीक है, स्टेप वन में हमारा है calculation of, calculation of reaction, ठीक है, कैलकुलेशन ऑफ रिएक्शन। अब कैलकुलेशन ऑफ रिएक्शन निकालना है, ठीक है, यानी कि वी ए एंड वीबी, ठीक है, तो ये निकालना है। तो भैया कैसे सॉल्व होगा, तो वीए कहाँ है ये मैं आपको दिखाता हूं। This one is VA, this one is VB, this one is capital H, capital H, ठीक है। अब बात यह आ रही है कि इसे सॉल्व करना है, तो सॉल्व कैसे करेंगे, तो एकदम सिंपली अभी आप ये क्वेश्चन में भूल जाइए कि ये आपका suspension bridge है, कुछ भी है, आप एक इसको मान के चलिए कि ये आपका एक बेंड, आ, बीम है, ठीक है, और फिर सॉल्व करेंगे। जैसे कि हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते थे, मतलब आपका रिएक्शन निकालते थे हम लोग जैसे, अ, मैकेनिक्स में, सेम आपका प्रोसीजर यहाँ पे भी फॉल, अ, सॉल्व, अ, फॉलो करेंगे। तो चलते हैं, सबसे पहले summation F X equal to zero, ठीक है, summation F X equal to zero, ठीक है। तो एक्स डायरेक्शन में देखेंगे तो कोई भी आपका एच इधर एच इधर, तो ये सब आपको कुछ भी आपका नहीं आ रहा है, दोनों आपका इक्वल है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे एच इक्वल टू एच, तो यहाँ पे कुछ है नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे चलते हैं दूसरा चीज, summation F Y equal to zero, ठीक है, और इसे लिखने की जरूरत भी नहीं है, खास कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। वाई पे चलते हैं। अब देखिए वर्टिकल forces की बात आ रही है, तो वर्टिकल forces आप ध्यान से देखिए, वीए आपका वर्टिकली अपवर्ड जा रहा है, वीबी आपका वर्टिकली अपवर्ड जा रहा है, तो रूल क्या कहता है, वीए प्लस वीबी, ठीक है। और ये देखिए टू फिफ्टी और टू फिफ्टी नीचे आ रहा है, ठीक है, तो minus two fifty minus two fifty, और कोई वर्टिकल forces है क्या इस पूरे पूरे जो भी आपका ब्रिज दिया हुआ है, कोई आपका वर्टिकल फोर्स नहीं है। तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, मतलब आगे रिजॉल्व करेंगे, तो ये हमें मिल रहा है V A plus V B equal to five hundred, ठीक है, V A plus V B equal to five hundred. तो ये हमारा इक्वेशन एक बन गया, एक इक्वेशन जनरेट हो गया। तो ये हो गया इक्वेशन नंबर वन। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हमको सॉल्व करना है कि भैया वी और वीवी का तो वैल्यू हमें चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, याद होगा हम लोग मोमेंट लेते थे, ठीक है। अगर जिनको भी ये प्रॉब्लम है कि शेयर फोर्स ये सब मतलब कैसे ही आपका ये रिएक्शन निकाला जा रहा है, वो प्लीज़ हमारे जो प्लेलिस्ट में आपका मैकेनिक्स का जो वीडियोस हैं, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का, अप्लाइड मैकेनिक्स का जो वीडियो है, वहाँ पे जाएं और वहाँ से देखें, आपको इसके वीडियोस मिल जाएंगे कैसे reactions निकालते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे चलता हूँ, मैं मोमेंट निकालता हूँ। मोमेंट लेंगे, moment at A is equal to zero. अब मोमेंट ले रहा हूँ ए पे, ठीक है, मोमेंट एट ए पे ले रहा हूँ, तो ध्यान से देखिए, तो वी ए तो जीरो हो जाएगा क्योंकि उसी पॉइंट से आपका गुजर रहा है। अब देखिए जिनको समझ में आ रहा है कि मोमेंट मैं कैसे ले रहा हूँ, तो प्लीज आप मोमेंट वाले वीडियो पे जाइए, हमारे जो प्लेलिस्ट में है इंजीनियरिंग मैकेनिक्स पे, वहां आपको क्लियर समझ में आएगा, उसमें मोमेंट के बारे में आपका वीडियो डाला हुआ है, ठीक है। तो चलिए मैं करता हूं कि वी ए तो जीरो हो जाएगा, तो वी ए इंटू जीरो, ठीक है, वैसे लिखने की जरूरत नहीं है फिर भी मैं लिख दे रहा हूं वी ए इंटू जीरो। अब आता है वीबी, तो देखिए वीबी आपका कैसा मूव कर रहा है, इस पॉइंट के अकॉर्डिंग अगर देखूं तो ये वीबी कैसा मूव कर रहा है, तो ये मूव कर रहा है आपका एंटी क्लॉक, ठीक है। तो minus VB minus VB into आपका डिस्टेंस कितना होगा भाई, तो क्योंकि मोमेंट क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्टेंस, कौन सा डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। तो वीवी का डिस्टेंस ए से परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है, this is your 120 metre, 120 metre आपका डिस्टेंस है। तो ये हो गया मल्टीप्लाई बाई 120, ठीक है, ये हो गया आपका। अब दूसरा फोर्स क्या है, 250, 250 ये कैसे मूव कर रहा है, तो ये मूव कर रहा है आपका क्लॉकवाइज, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा प्लस, क्योंकि जो क्लॉकवाइज होता है वो आपका प्लस में होता है और जो एंटी क्लॉक होता है वो माइनस में होता है। तो 250 इंटू डिस्टेंस क्या है इसका, इस ए से आपका इसका डिस्टेंस क्या है, देखिए ए से हम डिस्टेंस क्यों ले रहे हैं, क्योंकि मोमेंट हम लोग ए पे ले रहे हैं, ठीक है, इस चीज का ध्यान दें, मोमेंट हम लोग ए पे ले रहे हैं इसलिए ए से हम लोग डिस्टेंस ले रहे हैं। तो 250 इंटू ये होगा डिस्टेंस 60, ठीक है, क्योंकि यहां से यहां तक 60 है, क्योंकि सेंटर पे है तो ये 60 होगा, ठीक है, तो ये हो गया 60। फिर दूसरा आपका वैल्यू है आपका जो आपका वर्टिकल फोर्स है वो है आपका 250। फिर ये कैसा रोटेट हो रहा है, ये भी आपका रोटेट हो रहा है क्लॉकवाइज। अब 250 क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है तो प्लस 250 इंटू डिस्टेंस कितना होगा भाई, तो डिस्टेंस आपका यहां से लेकर यहां तक, तो देखिए यहां से लेकर यहां तक क्वेश्चन में हमें दिया है ये कितना है आपका 30 मीटर, मैं यहां लिख देता हूं ये आपका है 30 मीटर, ठीक है। अगर ये 30 मीटर है और ये टोटल 120 मीटर है तो ये बचा हुआ डिस्टेंस यहां से यहां तक कितना होगा 90 मीटर, तो मल्टीप्लाई बाई 90।
अब कोई forces है क्या वर्टिकल? कोई forces नहीं है, सो इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब इससे हम लोग सॉल्व करेंगे तो एक चीज देख सकते हैं कि यहां से हम लोग को सॉल्व करने से हमको वीवी की वैल्यू इजीली मिल जाएगी। तो हम लोग इस पर कैलकुलेट करके वीबी इज इक्वल टू हम लोग निकाल लेते हैं, तो वीबी की वैल्यू आ रही 312.5 किलो न्यूटन, ठीक है। तो हमें वीबी की वैल्यू मिल गई, तो मतलब एक रिएक्शन तो हमें मिल गया। नाउ एक रिएक्शन जो मिल गया, अब हमें क्या करना पड़ेगा, वीबी तो निकाल लिया, अब वीए निकालना है। तो बड़ा ही सिंपल तरीका है भैया, putting, putting the value of, value of VB in equation 1। Equation 1 में हम लोग पुट करेंगे तो we get, देखिए आपका इक्वेशन नंबर 1 में अगर वीबी की वैल्यू पुट करते तो वीए की वैल्यू मिल जाएगी। तो बहुत सिंपल है आपका। तो इसमें हम लोग निकाल लेते हैं वीए आपका VA plus 312.5 is equal to 500। तो यहां से क्या हो जाएगा, VA is equal to 500 minus 312.5। So the value of VA is 187.5 kilo newton. तो आप देख सकते हैं कि आपके पास रिएक्शन VA और VB निकल गए, यानी कि हमारा पहला जो पार्ट है, स्टेप जो है, वो आपका सॉल्व हो गया, स्टेप 1 सॉल्व हो गया, यानी कि VA और VB आपका रिएक्शन ऑब्टेन्ड हो गया। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। सो स्टेप टू, स्टेप टू क्या है हमारा? स्टेप 2 है find, find mid span moment, ठीक है। हम लोग ने पिछले वीडियो में हर एक स्टेप को अच्छे से समझा था, ठीक है। तो अब कैलकुलेशन की तरफ है हम लोग, फाइंड मिड स्पान मोमेंट यानी कि मोमेंट एट सी, ठीक है। अब मोमेंट एट सी निकालना है तो हमें एक चीज समझना पड़ेगा कि मोमेंट एट सी निकालना है तो कैसे निकालना, कहाँ निकालना है। ध्यान से देखिए, आपका सेंटर है, ठीक है, सेंटर है, सेंटर के या तो लेफ्ट लीजिए या तो राइट लीजिए, जहां आपको लेना है उस तरीके से ले सकते हैं और आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो मोमेंट एट सी को निकालना है तो मुझे अपने अकॉर्डिंग सोचना है कि मुझे लेफ्ट यूज करना है या राइट यूज करना है। और दूसरा सबसे अच्छी बात बताऊं तो जहां पे लेस आपका नंबर ऑफ forces हो जिस साइड, उसको यूज करना ज्यादा बेटर है। जैसे कि अगर मैं इस, अ, फिगर की बात करूं तो देखिए, अगर मैं लेफ्ट लेता हूं तो सी के अगर लेफ्ट लूंगा तो सिर्फ और सिर्फ मेरे पास क्या है वर्टिकल फोर्स में, एक आपका सिर्फ वीए है, ठीक है, और कोई forces नहीं है। मगर वही बात अगर मैं करूं सी के राइट साइड की तो देखिए आपके पास 250 भी है और वीवी भी है। ऐसा नहीं है कि मैं कहता दोनों तरफ से नहीं निकाल सकता, दोनों तरफ से वैल्यू निकल सकती है, बट आपको जो, अ, सुविधा लगे तो मैं लेफ्ट से निकाल रहा हूं। लेफ्ट से निकालूंगा तो मैं क्या करूंगा, देखिए ध्यान से देखिए, लेफ्ट से आपका मैं मोमेंट निकाल रहा हूं तो सी पे जब मोमेंट निकालूंगा तो वीए कैसा जा रहा है आपका, वीए आपका जा रहा है, ध्यान से देखेंगे दिस इज क्लॉकवाइज, अगर सी पे मोमेंट निकाल रहा हूं तो वीए का आपका रोटेशन कैसा है, आपका क्लॉकवाइज सी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो वीए इंटू डिस्टेंस, ठीक है, तो वीए इंटू डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना है इसका वीए का सी से, दैट इज 60, ठीक है। तो हम लोग क्या कर लेंगे, आपका मोमेंट एट सी, ठीक है, is equal to VA into 60। Clockwise था तो आपका क्या है, क्लॉकवाइज है इसलिए आपका पॉजिटिव है, और अगर एंटी क्लॉकवाइज होता तो निगेटिव होता, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, वीए की जो वैल्यू है उसे पुट करके हम लोग इसका वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। तो वीए की जो हमारी क्वेश्चन में वैल्यू आई है, न्यूमेरिकल में भी जो वैल्यू हमने निकाले थे वो था 87.5 इंटू 60। तो वैल्यू आपकी जो आ रही है एमसी की, मोमेंट एट सी, वो आपका आ रहा है 11250 किलो न्यूटन मीटर। यूनिट का खासकर ध्यान दें, यूनिट का अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो यहाँ पे गड़बड़ हो जाता है, ठीक है। तो यूनिट का आपको ध्यान देना ज्यादा जरूरी है। तो moment at C is 11250 kilo newton metre, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा वो है to find the horizontal reaction, ठीक है। स्टेप 3 क्या था हमारा, स्टेप 3 है हमारा हॉरिजॉन्टल रिएक्शन, ठीक है, फाइंडिंग हॉरिजॉन्टल रिएक्शन। तो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन निकालेंगे, हॉरिजॉन्टल रिएक्शन, ठीक है, हॉरिजॉन्टल रिएक्शन निकल गई, यानी कि कैपिटल एच। कैपिटल एच का फॉर्मूला हमारा कल थे हम लोग पीछे, अ, वीडियो में देखे थे, तो वो मैं लिख देता हूं। Capital H is equal to M C upon small H, ठीक है, M C upon small H. M C मतलब आपका मिडिल में जो आपका मोमेंट आया है, ठीक है, मतलब आपका मिड स्पान पे जो आपका वैल्यू आया है। तो मिड स्पान पे हमारा वैल्यू जो आया है वो तो आपके सामने ही दिख रहा है। तो आपका ये है 11250 upon H, upon small H. Small H क्या है भैया आपका, ये है सेंट्रल डीप, जो कि आपका क्वेश्चन में दिया हुआ है, दैट इज 12 मीटर, ठीक है। तो 12 मीटर से हम लोग क्या करेंगे, इसे डिवाइड कर लेंगे। जब डिवाइड करेंगे तो कैपिटल एच की वैल्यू हमें ऑब्टेन हो जाएगी सॉल्व करने से। तो ये हमको जो आ रही है वो आ रहा है 937.5 किलो न्यूटन, ठीक है, किलो न्यूटन, क्योंकि ये आपका फोर्स है तो ये आपका किलो न्यूटन में है, ठीक है। तो ये आपका आ गया हॉरिजॉन्टल फोर्स 937.5 किलो न्यूटन, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप जो है वो हम लोग का है, जैसे कि मैंने बताया था पिछले वीडियो में, आपने ध्यान देंगे, अगर नहीं, अगर आपको याद है तो कुछ नहीं करना है आपको, फिर दोबारा जाइए वीडियो देख लीजिए, और जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो प्लीज हमारा वीडियो पहले वाला देख लीजिए, ताकि आपके लिए एक ईजी हो जाएगा समझना कि हम लोग स्टेप कैसे यूज कर रहे हैं। तो हमारा जो, अ, नेक्स्ट आपका स्टेप है उसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको याद दिला दूं, step number 4, इसमें हम लोग क्या करते हैं, यूडीएल आपका एज्यूम करते हैं, ठीक है, यूडीएल आपका एज्यूम करते हैं। तो यूडीएल एज्यूम क्यों करते हैं समझिए, ये जो आपका फिगर है इस पे ये जो आपका डेक है, डेक, ये जो डेक है इस पे क्या होता है आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड load होता है, ठीक है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड load होता है। तो देखिए ये जो आपका आ रहा है ये कंसंट्रेटेड load है, पॉइंट load है, लेकिन इसका खुद का भी तो सेल्फ वेट होता है, तो इसलिए हम लोग इसका भी सेल्फ वेट निकालते हैं। तो इसका सेल्फ वेट निकालने के लिए हम लोग क्या लिखेंगे, लेट, चलिए लिखते हैं हम लोग, लेट द यूडीएल, यूडीएल मतलब यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड load, ठीक है, let the UDL transferred, transferred to the cable, to the cable पर, uh, बी, इसमें हम लोग क्या ले रहे हैं, डब्ल्यू ई, डब्ल्यू ई को हमसे हम लोग डिनोट करेंगे W E per unit area या per unit run, per unit run, ठीक है। तो ये हमारा इस तरीके से हम लोग लिखेंगे, ठीक है। तो इसमें हम लोग का जो फॉर्मूला होता है इसको निकालने का, आपका फॉर्मूला पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था, capital H square to W E L square upon eight H, ठीक है। तो यहाँ पे हमें सब कुछ तो मालूम ही है, सिर्फ डब्ल्यू ई नहीं मालूम है, तो एच की वैल्यू हमें मालूम है, सबकी वैल्यू मालूम है। तो इसका अगर हम लोग इसको थोड़ा सा नॉर्मल फॉर्म में कन्वर्ट करें डब्ल्यू ई को, तो हम लोग का ये आ जाएगा आपका नाइन, ये आपका आ जाएगा, तो ये आपका डब्ल्यू ई आपका हो जाएगा formula capital H into eight into small H upon L square. तो डब्ल्यू ई निकालना हमको, W E is equal to capital H हम लोग अभी निकाले थे nine thirty seven point five into eight into small H. Small H क्या है भाई आपका, तो ये आपका है सेंट्रल डीप जो कि आपका है ट्वेल्व मीटर, ठीक है, ट्वेल्व अपॉन आपका एल स्क्वायर, यानी कि जो स्पान दिया हुआ है, तो स्पान हमको क्वेश्चन पहले ही देख चुके हैं वन ट्वेंटी। तो यहां से हमको डब्ल्यू ई की वैल्यू जो है आपका ऑब्टेन्ड हो जाएगी, ठीक है। तो डब्ल्यू ई की वैल्यू हमें जो मिल रही है ये क्या है एक्चुअल में, it's a UDL. तो यूडीएल का यूनिट जो होता है, इस चीज का ध्यान रखिएगा, ये होता है किलो न्यूटन पर मीटर, ठीक है। ये आपका एक्चुअल में load नहीं होता है, it is intensity of load, ठीक है, load की ये इंटेंसिटी होती है, ठीक है। तो ये आपका मिल गया डब्ल्यू ई। नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा वो है step five, step five vertical reaction निकालना है हमको, वर्टिकल रिएक्शन, ठीक है, वर्टिकल रिएक्शन निकालना है। तो वर्टिकल रिएक्शन का फॉर्मूला क्या था हमारा, वो था कैपिटल वी, ठीक है, for the cable Capital V is equal to W E L by two. तो यहाँ देख सकते हैं डब्ल्यू ई तो हमारे पास निकल गया 6.25 और इंटू एल क्या है आपका, जो आपका स्पान लेंथ है, अपॉन टू। तो V की वैल्यू हमको निकल गई भैया, कितनी निकली हमारा 375 किलो न्यूटन, ठीक है, 375 किलो न्यूटन, 375 किलो न्यूटन। तो ये आपका वैल्यू आ गया, V का वैल्यू हमारा आ गया। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, V निकालने के बाद अब हमें निकालना है स्टेप सिक्स, जिसमें कि हम लोग निकालेंगे maximum tension in the cable, ठीक है। Step six, step six maximum tension, maximum tension in the cable. तो आपके निकालना है maximum tension निकालना है, तो इसका जो फॉर्मूला था इन द केबल, फॉर्मूला इसका क्या है, T max is equal to, बहुत सिंपल है, under root V square plus H square, capital V square plus capital H square. तो कैपिटल वी कितना है भैया, अंडर रूट कैपिटल वी। तो कैपिटल वी की जो वैल्यू हम लोगों ने निकाली वो है 375, सामने दिख रहा है आपका, स्क्वायर प्लस कैपिटल एच। तो कैपिटल एच थोड़ी देर पहले हम लोगों ने निकाला है 937.5 किलो न्यूटन, ठीक है। तो ये हो गया 937.5 किलो न्यूटन, ये आपका कैपिटल एच की वैल्यू होगी। तो यहां से हमारा निकल गया टी मैक्स। तो टी मैक्स की वैल्यू कितनी निकल रही है, तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारा टी मैक्स आ रहा है, इसे कैलकुलेट कर लेते हैं। तो ये आपका आ गया 1000 is equal to 1009.72 kilo newton. तो ये आपका हो गया टी मैक्स की वैल्यू, जो कि आपको क्वेश्चन में पूछा भी अलग से, आपका लास्ट में ये एक चीज पूछा गया कि आपको maximum tension in the cable निकालना है। तो ये आपका स्टेप सिक्स हो गया। अब चलते हैं स्टेप सेवन, जो कि आपका शियर फोर्स निकालना है। तो हमारा स्टेप सेवन है shear force at 40 metre from the left support. हमारे क्वेश्चन में जो क्वेश्चन दिया हुआ है कि 40 मीटर आपका लेफ्ट सपोर्ट से आपका शियर फोर्स निकालना है। तो हमारा सबसे पहले तो याद कर ले कि शियर फोर्स निकालने के लिए हमारा जो फॉर्मूला होता था वो क्या होता था। तो हमारा फॉर्मूला जो था, इसको हम लोग अंडरलाइन कर रहा हूँ, S is equal to beam shear, S is equal to beam shear, beam shear minus H tan theta, ठीक है। तो हम लोगों को पहले क्या क्या चीजें हमें पास, हमारे पास ऑब्टेन्ड है पहले से, हमारे पास क्वेश्चन में वैल्यूज है या मतलब निकाल चुके हैं, वो है एच हमारे पास निकाल चुके हैं, ठीक है। टेन थीटा हम लोग के पास निकालने का एक फॉर्मूला होता है, उससे हम लोग टेन थीटा निकाल लेते हैं, ठीक है। तो टेन थीटा निकाल लेते हैं। अच्छा, इसको इक्वेशन नंबर मैं दे देता हूँ टू दे देता हूँ, ठीक है, क्योंकि पहला इक्वेशन वो दे चुके हैं, इक्वेशन टू दे देता हूँ। अब मैं क्या करूंगा कि पहले मैं एस टेन थीटा निकाल लेता हूँ, तो एस तो हमारे पास है, टेन थीटा निकाल लेता हूँ। तो टेन थीटा निकालने का फॉर्मूला था, तो फॉर्मूला क्या था भैया, four H upon L square ब्रैकेट में एल माइनस टू एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे हमको मालूम है कि आपका निकालना है 40 मीटर डिस्टेंस पे है, यानी कि यहाँ पे आपका 40 मीटर डिस्टेंस पे यहाँ पे निकालना है आपका, ठीक है, क्वेश्चन में दिया हुआ है। इसका मतलब है कि आपका एक्स का डिस्टेंस कितना है भाई, 40 है। तो चलिए हम लोग यहाँ पुट करते हैं 4 इंटू एच, एच का मतलब यानी जो आपका सेंट्रल डीप है 12 और लेंथ जो है आपका 120, 120 का स्क्वायर हो जाएगा, एल आपका हो गया 120 माइनस टू इंटू आपका जो एच की वैल्यू है, मतलब एक्स की वैल्यू है, that is 40। तो यहां से हमको टेन थीटा निकल जाएगा। तो टेन थीटा हमारा कितना निकल रहा है, तो tan theta is equal to 0.133। यहां से हमको वैल्यू मिल गई 0.133 किसका, टेन थीटा का। तो चलिए हमारा दो पार्ट, दो चीजें यहां से ऑब्टेन्ड हो गई, पहला तो एच हमें मालूम है, दूसरा टेन थीटा। अब निकालना है बीम शेयर, ठीक है। तो चलिए अब बीम शेयर निकालते हैं। तो बीम शेयर निकालना है हमें, तो बीम शेयर, बीम शेयर निकालना है, कहां पे निकालना है भाई, at 40 metre, at 40 metre from left support, ठीक है, फ्रॉम लेफ्ट सपोर्ट, ठीक है। तो ये क्या होगा आपका, यहां पे जो निकालना है तो वो कैसे निकलेगा आपका, बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना है, is equal to, आप ध्यान से देखिए, ठीक है, इस फिगर को ध्यान से देखिएगा, यहां से आपको समझ में आएगा, मैं आपको क्लियर कट दिखाता हूं, ठीक है। मेरे को यहां पे निकालना है बीम शेयर। बीम शेयर का मतलब क्या होता है, शेयर मतलब होता है फोर्स, समझिए एक चीज, ठीक है। मोमेंट मतलब होता है फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, मगर यहां पे बात कर रहा है शेयर। तो देखिए मेरे को यहां पे निकालना है शेयर, तो इससे पहले मैं देखता हूं, इससे पहले इसके लेफ्ट साइड देख रहा हूं, तो इसके लेफ्ट साइड में पास कितने आपके वर्टिकल forces है, क्योंकि याद रखिएगा शेयर, शेयर का मतलब होता है वर्टिकल forces, ठीक है। शेयर फोर्स क्या होता है, वर्टिकल forces, आपका हॉरिजॉन्टल forces को काउंट नहीं करता। तो वर्टिकल forces में आपका कौन कौन सा फोर्स है, तो देखिए एक ही फोर्स है जो कि आपका वीए है, डी से पहले, इस पॉइंट से पहले, डी से पहले आपका सिर्फ वीए है, ठीक है, और कुछ नहीं है। तो यहां पे आपका वीए ही होगा जो कि वर्टिकल अपवर्ड जा रहा है तो प्लस में रहेगा, यानी कि आपकी वीए की वैल्यू आ जाएगी। So beam shear at 40 metre equal to VA. तो वीए की वैल्यू हमारे क्वेश्चन में हम लोग ने आपका स्टार्टिंग में ही हम लोग रिएक्शन निकाल लिए थे, तो वीए की वैल्यू आपकी यहाँ पे आ जाएगी, यानी कि 187.5 किलो न्यूटन, ठीक है। नाउ अब क्या होगा, हम लोग ये दोनों वैल्यूज को हम लोग पुट करेंगे इक्वेशन नंबर 2 में। तो इक्वेशन नंबर 2 में पुट करेंगे तो एस फोर्टी, एस फोर्टी में क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि मेरे को 40 मीटर डिस्टेंस पे, मतलब मैं इस 40 मीटर पे निकाल रहा हूं, इसलिए एस फोर्टी लिख रहा हूं, ठीक है। तो S forty is equal to beam shear की वैल्यू मेरे को मिल चुकी है, बीम शेयर कितना है हमारा 1, ये बीम शेयर हमको मिल गया 187.5, 187.5 माइनस एच की वैल्यू हमें क्वेश्चन में हम लोग पहले ही सॉल्व कर चुके हैं, जो कि है 937.5 इंटू टेन थीटा कितना है 0.133, ठीक है। तो हमारे पास एस फोर्टी यानी कि shear force at 40 metre from left, left support आपको वैल्यू मिल चुकी है 62.81 किलो न्यूटन, ठीक है। ये आपका वैल्यू आ गया जो कि shear force निकालना था हमको at 40 metre distance from the left support. तो ये आपका आ गया shear force, ठीक है। तो ये आ गया। अब हम लोग चलते हैं जो कि नेक्स्ट, अ, स्टेप है आपका बेंडिंग मोमेंट निकालना है। क्या निकालना है? स्टेप 8 पे निकालना है हमको बेंडिंग मोमेंट, ठीक है। बेंडिंग मोमेंट निकालना है कहां पे? At 40 metre same from left support, ठीक है, लेफ्ट सपोर्ट। तो चलिए हम लोग इसका फॉर्मूला क्या होता था उसको देख लेते हैं। तो फॉर्मूला यहाँ पे जो है बहुत सिंपल है कि मान लीजिए आपको बेंडिंग मोमेंट निकालना तो m is equal to आपका होता था यहाँ पे बीम मोमेंट, ठीक है, यहाँ पे होता है आपका बीम मोमेंट, यह आपका आ गया beam moment, beam moment minus capital H into Y. तो यहाँ पे देखिए हमारे पास इस फॉर्मूले की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपका जो एच है वो हमारे पास पहले से नोन है, एच की वैल्यू हमारे पास नोन है, मगर हमें क्या निकालना पड़ेगा, वाई निकालना पड़ेगा। तो वाई के लिए हमारे पास फॉर्मूला था जो कि हम लोगों ने पीछे वीडियो में देखा था, तो वाई का हम लोग फॉर्मूला यहाँ पे लगा देते हैं। तो y is equal to हमारा है four H upon L square x into L minus x, ठीक है। तो अब यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे y का, तो आपका फोर एच हमको मालूम है ट्वेल्व, एक्स जहां पे निकालना है फोर्टी मीटर अपॉन लेंथ जितना है वन ट्वेंटी का स्क्वायर एंड लेंथ है आपका वन ट्वेंटी, ठीक है, वन ट्वेंटी माइनस एक्स आपको जहां पे निकालना है। तो ये वैल्यू पुट कर लिया, तो यहाँ वैल्यू पुट किए तो आपका यहाँ से क्या निकल जाएगा, y का वैल्यू निकल जाएगा, ठीक है। तो y का वैल्यू यहाँ से जो कैलकुलेट हो रहा है वो है आपका ten point six seven, y is equal to ten point six seven metre. तो यहाँ पे हम लोग y की वैल्यू निकाल लिया। अब चलते हैं नेक्स्ट आपका बीम मोमेंट, ठीक है, बीम मोमेंट। तो बीम मोमेंट कैसे निकालेंगे देखते हैं। अब निकालेंगे हम लोग beam moment, beam moment at forty metre from लेफ्ट सपोर्ट, ठीक है, लेफ्ट सपोर्ट से हम लोग 40 मीटर पे निकालेंगे, ठीक है, उसी पॉइंट पे जहां पे हम लोग अभी शेयर फोर्स के लिए खेले थे। तो ये कैसे निकालेंगे, अब देखिए बीम मोमेंट निकालना है 40 मीटर, ध्यान समझिएगा, मैं आपको फिगर में समझाता हूँ, ठीक है। फिगर में समझिए कि यहाँ पे हमको निकालना है, इसी पॉइंट में निकालना है हमको बीम मोमेंट। तो बीम मोमेंट यानी कि बीम मोमेंट क्या होता है, मोमेंट होता है फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो डी से पहले देखिए इस 40 मीटर डिस्टेंस पे यहाँ पे निकालना है, तो डी से पहले देखिए कितने वर्टिकल forces हैं, तो वो मेरे पास सिर्फ एक एक फोर्स है जो कि आपका वीए है, और वीए भी कैसा रोटेट हो रहा है, अगर डी के अकॉर्डिंग बात करूं तो मैं ये क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है, यानी कि आपका वीए क्या होगा, आपका पॉजिटिव होगा, और उसका डिस्टेंस कितना होगा 40, यानी कि वीए इंटू फोर्टी, क्योंकि फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो आपका यहाँ पे आएगा वीए इंटू फोर्टी, ठीक है। तो वीए की वैल्यू हमको मालूम है one eighty seven point five into forty, तो यहां से हम लोग वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे कि आपका कितना वैल्यू आ रहा है वीए इंटू वन फोर्टी। तो ये आपका कैलकुलेट करके वैल्यू आ जा रहा है, वो है आपका seven five double zero kilo newton metre, ठीक है। तो यहां से हमारा वैल्यू आ गया। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप जो है, नेक्स्ट स्टेप मान लीजिए कि आपका ये इक्वेशन नंबर थ्री में मान लेता हूं, इसको इक्वेशन नंबर मैं थ्री सपोज कर लेता हूं। तो इस इक्वेशन में हम लोग पुट करेंगे y की वैल्यू और बीम मोमेंट की वैल्यू पुट करेंगे तो हमारा m की वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग निकाल लेते हैं m की वैल्यू। तो m40 मान लेते हैं, m40 क्यों भैया, क्योंकि 40 मीटर के डिस्टेंस पे निकाला जा रहा है, तो m40, तो बीम मोमेंट कितना है भैया सेवन फाइव डबल जीरो, ठीक है, माइनस एच की वैल्यू हमारे पास था nine thirty seven point five, और अभी अभी हम लोगों ने y की वैल्यू निकाली है टेन पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है। तो अब इसको हम लोग कैलकुलेट करेंगे वैल्यू, तो वो हमारा M40 जो आ रहा है वो आपका आ रहा है two five zero three point one three kilo newton kilo newton metre, ठीक है। तो यहां से हमारा क्या आ गया, moment at forty metre from left support. तो आप देख सकते हैं कि पूरा Stepwise मैंने क्वेश्चन सॉल्व किया और एक एक स्टेप आपका पूरा इजीली एक दूसरे से लिंक्ड है, ठीक है। आप देख सकते हैं बहुत इसी तरीके से सिंपल वे में आपको ये पूरा जो suspension bridge का क्वेश्चन है आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन देखेंगे। तब तक के लिए thank you very much and please keep watching our videos till the end and keep sharing our videos to the groups, ठीक है, जो भी आपके ग्रुप है और अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करें। Thank you very much and have a nice day.